Difference between Carpet Area and Super Area in Hindi Carpet Area और Super Area दोनों ही Real Estate में उप्योग किये जाने वाले माप्देंड हैं, जिनका उप्योग संपत्ती की सही कीमत और उप्योग की जाने वाली जगह को समझने में किया जाता है. Carpet Area वह शेत्र है, जिस पर आप वास्तविक रूप से चल सकते हैं या फरनीचर रख सकते हैं. इसमें कमरे, हॉल, रसोई और शौचाले की वह जगह शामिल होती है, जो दीवारों के अंदर होती है. इसे, Carpet इसलिए कहा जाता है, क्योंकि यह उस ख्षेत्र को दर्शाता है, जिस पर कालीन बिछाया जा सकता है. Carpet Area में दीवारों की मोटाई, बालकनी और कॉमन एरिया नहीं आते, इसलिए यह समपत्ती का सबसे उप्योगी ख्षेत्र होता है. Super Area वर्ट शेत्र है, जिसमें समपत्ती का कुल एरिया शामिल होता है, जैसे की Carpet Area, दीवारों की मोटाई, बालकनी और बिल्डिंग के कॉमन एरिया, जैसे लॉबी, सीडिया, लिफ्ट एरिया का हिस्सा. इसे बिल्डर द्वारा साजह सुविधाओं के आधार पर बाटा जाता है, इसलिए Super Area आमतोर पर Carpet Area से बढ़ा होता है. संक्षेप में, Carpet Area केवल उपयोगी जगह को दर्शाता है, जबकि Super Area पूरेट शेत्र को, जिसमें साजह स्थान भी शामिल होते हैं, दर्शाता है. ऐसी और इन्फॉर्मिटिव वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें.